Good morning everyone, seventh class. Today is fifteenth of January और डे है फ्राइडे। तो हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 15। चैप्टर नंबर 15 है हमारा लाइट। तो हम लोग जो वो पूरा चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, पूरे जितने भी नोट्स थे उनको हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, जितने भी टॉपिक उस, उसमें जो वो बन सकते थे। तो आज से हम एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन है an image that can not be obtained on a screen. ठीक है, वो रहा है कि जो इमेज जो वो स्क्रीन पर नहीं बनती है, ठीक है, उसको हम कौन सी इमेज बोलते हैं। तो उसको जब वो हम लोग देखिए क्या होता है कि जैसे जैसे यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, ठीक है, इसकी कोई जैसे मैंने यहाँ पे दो रे की जरूरत पड़ेगी किसी भी इमेजेस को ड्रॉ करने के लिए, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ कॉन्केव लेंस का, ठीक है। कॉन्केव लेंस जो वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। इसमें जब भी कोई रे जैसे पैरेलल आ रही है तो ये जो वो यहाँ से जो वो डाइवर्स होगी, ठीक है, डाइवर्स होगी तो आगे तो स्क्रीन पर कहीं आपस में नहीं मीट करेगी, ठीक है। अगर ये आपस में स्क्रीन पर कहीं भी आपस में मीट नहीं करी करेगी तो हम लोग क्या करेंगे कि इसको जो वो पीछे की तरफ जो वो एक्सटेंड करेंगे और पीछे की तरफ एक पॉइंट पर जो वो ये आपस में मिलेगी। और हमने जो वो क्योंकि एक्चुअल में ये आगे की तरफ तो मीट नहीं कर पा रही है, तो इसलिए ये जो है वो वर्चुअल इमेज बनाएगी, क्योंकि स्क्रीन पर तो मीट कर ही नहीं पा रही है, ठीक है। हम लोग जो है वो इसको सिर्फ इमेजिन करके चल रहे हैं कि पीछे की तरफ जो वो आपस में कहीं पर मीट कर रही है, ठीक है। तो इसलिए वर्चुअल इमेज जो है वो स्क्रीन पर नहीं बनती है। रियल इमेज जो वो आगे जा करके आपस में मीट करती है, जहाँ मीट करेगी वहाँ पे इमेज बनेगी। तो यहाँ पे होगा वर्चुअल इमेज, ठीक है, वर्चुअल इमेज इसका सही आंसर। बी देखिए, image formed by a convex is dash always virtual and similar in size, ठीक है। uh, तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या लिखा है कि image formed by a convex is always, ये तो uh, यहाँ पे डैश, अच्छा यहाँ पे अगर इज को मैं uh, काट दूँ, ठीक है, अगर इज नहीं होगा यहाँ पे तो कॉन्वेक्स के आगे या तो मिरर होगा या तो लेंस होगा। तो कॉन्वेक्स के आगे अगर मैं मिरर लगा दूँ, क्योंकि लेंस में तो ऐसा नहीं होता है कि वर्चुअल और स्मॉलर ही बनेगी, ठीक है, लेकिन कॉन्वेक्स मिरर में ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इज हटा के मिरर लगाएंगे तो ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी करेक्शन थी, इसको ठीक कर लें। Image formed by a convex mirror होगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर का जो एग्जांपल है हमने देखा था कि जो साइड मिरर होते हैं बाइक में या कार में जो साइड मिरर होते हैं वहाँ पे जो वो कॉन्वेक्स मिरर का ही यूज होता है, क्योंकि वहाँ पे जो वो आप देख आप देख जब उसमें देखते हैं तो आपको जो वो काफ़ी बड़ा एरिया जो वो पीछे दिखाई देता है, जिसमें कि कई सारी गाड़ियाँ आपको दिखाई देगी, ठीक है। मतलब कि उस छोटे से मिरर में जो वो कई सारी गाड़ी आपको दिखाई दे सकती है, तो इसलिए जो वो उसमें छोटी छोटी इमेजेस बनती है। अगर उसमें स्मॉल साइज की इमेजेस बनेगी और वो सिर्फ वर्चुअल इमेज होगी, ठीक है, ओके। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कॉन्वेक्स, आगे भी डैश में हो जाएगा मिरर।
तो यहाँ पे थर्ड देखिए, C an image is formed by a dash mirror, ठीक है, is always is always of the same size of the object. देखिए सेम साइज का जो मिरर इमेज है वो कौन सा मिरर देता है। देखिए एक प्लेन मिरर के बारे में हमने सबसे पहले पढ़ा था, जैसे यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, इसकी जो वो यहाँ से और यहाँ तक, ठीक है, मिरर से ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस अगर ए है तो जहाँ पर भी इसकी इमेज बनेगी, मैं मान लो यहाँ पे मिरर से ऑब्जेक्ट तक की जो डिस्टेंस है वो बी है, तो हमने जो वो कुछ रूल्स पढ़े थे कि ए इक्वल टू बी होगा, मतलब कि डिस्टेंस मिरर से इमेज तक और मिरर से ऑब्जेक्ट तक जो वो सेम होती है और इनका जो वो साइज भी सेम होता है, ठीक है, साइज भी सेम होता है, ठीक है, तो ये प्लेन मिरर में पॉसिबल है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सेम साइज की इमेज, ठीक है, बनाता है हमेशा ही, तो ये प्लेन मिरर इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए D part, an image which can be obtained on a screen, जो स्क्रीन पर हमें मिल जाएगी। देखिए स्क्रीन पर मिलने का मतलब सीधा सा यही है कि जैसे ही कोई रे आती है और रिफ्लेक्ट होके या रिफ्लेक्ट होके जो वो आपस में मीट कर रही है, एक्चुअल में मीट कर रही है, हम लोग उसको एक्सटेंड करके नहीं बना रहे हैं, ठीक है, एक्चुअल में वो मीट कर रही है तो वहाँ पे रियल इमेज बनेगी, ठीक ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा रियल इमेज। लास्ट देखिए, an image formed by a concave, ठीक है, कॉनकेव लेंस बनाता है या मिरर बनाता है, can not be obtained on a screen, ठीक है। कॉनकेव लेंस के बारे में थोड़ा सा देखते हैं, कॉनकेव लेंस, ठीक है, तो कॉनकेव लेंस जो वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से होता है, तो रे आएगी यहाँ पर ऐसे टकराए टकरा के जो वो रिफ्लेक्ट होगी तो वो ऐसे डाइवर्स हो जाती है। अगर वो डाइवर्स होगी तो आपस में नहीं मिलेगी, अगर वो आपस में नहीं मिलेगी तो वो कौन सी इमेज बनाएगी, वो वर्चुअल इमेज बनाएगी, ठीक है, वर्चुअल इमेज बनाएगी। तो कॉनकेव लेंस हमने अभी हमने बनाया, तो concave lens can not be obtained on a screen, क्योंकि वो डाइवर्स हो रही है तो वो कहाँ मिल पाएगी आपस में, तो हम क्या करते हैं उसको पीछे की तरफ जो वो एक्सटेंड करके उनको मीट करा देते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा first question. Question number second है true false, mark T if the statement is true and F if it is false, ठीक है। ट्रू के लिए टी लिखिए और फॉल्स के लिए एफ लिखिए। फर्स्ट है we can obtain an enlarge and erect image by a convex mirror, ठीक है। अभी हमने कॉन्वेक्स मिरर के बारे में पढ़ा। कॉन्वेक्स मिरर तो साइड ग्लासेस जो होते हैं, साइड मिरर जो होते हैं बाइक या कार में या कई सारी चीज़, कई सारी गाड़ियों में, ठीक है, तो वहाँ पे हमने पढ़ा कि स्मॉल साइज की इमेज बनेगी और वर्चुअल होती है, लेकिन यहाँ पे वो रहा है कि एनलार्ज बनती है और इरेक्ट बनती है, ठीक है। तो ये गलत बोल रहा है, एनलार्ज नहीं बनती है, स्मॉल साइज की बनती है, तो फर्स्ट जो स्टेटमेंट है वो हमारी फॉल्स हो जाती है। सेकंड देखिए, concave lens always form a virtual image, concave lens जो वो हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा।
तो ये बात जो वो बिल्कुल सही है कि कॉन्केव जो लेंस होता है, ठीक, कॉन्केव लेंस जो वो हमेशा ही वर्चुअल इमेज बनाता है, बिल्कुल सही है, ट्रू होगा, ठीक है। सी देखिए, we can obtain a real enlarge, ठीक है। अच्छा कॉन्केव लेंस, अच्छा कॉन्केव लेंस के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो क्या होता है कॉन्केव लेंस में, फिर से मैं बता रहा हूँ एक बार कि ऐसे डाइवर्स होती है, डाइवर्स होगी तो आपस में नहीं मिलेगी, आपस में नहीं मिलेगी तो हमेशा ही वर्चुअल इमेज वो बनाएगा, ठीक है। सी देखिए, सी पार्ट देखिए इसका, we can obtain a real enlarge and inverted image by concave mirror, ठीक है। ये बात भी बिल्कुल सही है कि कॉन्केव मिरर जो है वो रियल इमेज बनाता है, एनलार्ज बनाता है, इन्वर्टेड बनाता है, ठीक है। ऑलवेज नहीं लिखा है क्योंकि हमने जब कॉन्केव मिरर के बारे में डिस्कस किया था तो हमने देखा था कि वो रियल भी बनाता है और वर्चुअल भी बनाता है, ठीक है। स्मॉल साइज की भी बनाता है और लार्ज भी बनाता है, ठीक है। तो कॉन्केव मिरर का भी यूज जो वो सबसे ज़्यादा है क्योंकि ये सभी टाइप की इमेजेस जो वो बनाता है, ठीक है। इन्वर्टिबल होगी तो रियल होगी, ठीक है, वर्चुअल होगी, वर्चुअल होगी तो इरेक्ट होगी, ठीक है। इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो सी स्टेटमेंट भी हमारा सही हो जाता है, सी भी ट्रू है, ठीक है। सी जो स्टेटमेंट है वो भी ट्रू है। डी देखिए, a real image can be can not be obtain on a screen, ठीक है। रियल इमेज जो होती है ये बोल रहा है कि वो स्क्रीन पर हमें नहीं मिलती है, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, जबकि क्योंकि रियल इमेज है वर्चुअल नहीं मिलेगी स्क्रीन पर, लेकिन रियल तो स्क्रीन पर जो वो आपस में मीट करेगी, ठीक है। मतलब कि स्क्रीन पर हमें स्क्रीन इमेज मिलेगी, ठीक है। तो ये बात जो वो गलत है। लास्ट देखिए, a concave mirror always form a real, जो कॉन्केव मिरर है वो हमेशा रियल इमेज बनाता है, ठीक है। तो ये गलत बात है, हमने अभी देखा कि कॉन्केव मिरर जो होता है वो रियल भी बनाता है, वर्चुअल भी बनाता है, छोटी भी बड़ी, छोटी भी बनाता है और बड़ी भी बनाता है। तो ये स्टेटमेंट थोड़ी सी फॉल्स हो जाती है क्योंकि यहाँ पे ऑलवेज नहीं होता, तो कुछ हद तक जो वो सही होता है क्योंकि कॉन्केव मिरर जो वो रियल इमेज तो बनाता ही है, साथ में वर्चुअल भी बनाता है। वर्चुअल होगी तो इरेक्ट होगी, रियल होगी तो इन्वर्टेड होगी। देखिए रियल इमेज हमेशा ही उल्टी होगी, इन्वर्टेड होगी, ठीक है। वर्चुअल इमेज हमेशा सीधी होगी, इतनी आप याद रखिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, match the item given in column one with one of the more item of the column two. यहाँ पे इसने बोला है कॉलम वन को कॉलम टू से मैच करिए। स्टेटमेंट को पढ़ते हैं पहले, स्टेटमेंट में क्या क्या लिखा है, फिर हम लोग इसको जो वो मैच करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो कॉलम वन में प्लेन मिरर लिखा है, कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स मिरर लिखा है, कॉन्वेक्स लेंस लिखा है, कॉनकेव मिरर लिखा है, कॉनकेव लेंस, मतलब लेंस और मिरर दोनों यहाँ पे बताए हुए हैं। प्लेन मिरर बताया है, बाकी कॉन्वेक्स, कनकेव लेंस और मिरर के बारे में बात की है। तो हम लोग कॉलम टू में एक एक स्टेटमेंट को पढ़ेंगे और कॉलम टू से मैच करते जाएँगे, ठीक है। सबसे पहले लिखा है यूज्ड एज मैग्नीफाइंग ग्लासेस, ठीक है, यूज्ड एज मैग्नीफाइंग ग्लासेस, तो मैग्नीफाइंग का मतलब होता है बड़ा करना, जैसे कि हमने लेंस के बारे में पढ़ा था तो वो कौन सा लेंस था, कॉन्वेक्स लेंस था, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस में जो वो चीज़ों को जब वो बड़ी बड़ी, जैसे कि यहाँ पे डेंटिस्ट लिखा है यहाँ पे, तो डेंटिस्ट आपको काफ़ी बड़ा बड़ा दिखेगा, ठीक है। ऐसे आपको जब लेंस में देखेंगे तो बड़ा या छोटा करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो वो जो पहला लिखा है use as a magnifying glass, तो मैग्नीफाइंग ग्लास के रूप में यूज होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कॉन्वेक्स लेंस। तो कहाँ पर है कॉन्वेक्स लेंस, सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सी से ए को मिला देंगे तो हमने जो वो फर्स्ट को मैच कर दिया। सेकंड देखिए, can form image of object spread over a large area. तो यहाँ पे इसने बात की है कि जो इमेज बनेगी वो ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी वो स्प्रेड ओवर लार्ज एरिया में स्प्रेड हो जाएगी। जैसे कि हमने जो वो कॉन्वेक्स लेंस को यहाँ पे देखते हैं, कॉन्वेक्स लेंस ऐसे होता है मतलब कि केव में नहीं जाएगी रे, बाहर टकरा कर के ऐसे जो वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ऐसे आएगी, ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो ए वाली देखिए ना, ए वाली और ए वाली आपस में मीट नहीं कर पाएगी। हम लोग जो वो इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करके बताएँगे कि यहाँ पे मीट करिए, लेकिन ये वर्चुअल इमेज बना रहा है, लेकिन इसकी इमेज जो वो पीछे ये दो, ये जो रिफ्लेक्टेड रे है वो आपस में नहीं मीट कर पा रही है। इसका मतलब ये हुआ कि ये काफ़ी बड़े एरिया पे, काफ़ी बड़े एरियाज पर जो वो मीट करेगी। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो इमेज है वो spread over a large area. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स मिरर जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो कॉन्वेक्स मिरर तो इसके बिल्कुल सामने है, तो बी का सेकंड के साथ हम लोग मैच कर देंगे और फर्स्ट का हमने किया था सी के साथ, ठीक है। थर्ड को पढ़ते हैं, use by dentist to see enlarge image of teeth, ठीक है। डेंटिस्ट जो वो किसकी आ, मतलब कि टीथ को देखने के लिए जो वो किस का यूज करते हैं, ठीक है। तो डेंटिस्ट जो वो कॉन्केव मिरर का यूज करते हैं, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कॉन्केव मिरर, इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्थ देखिए, the image is always inverted and magnified. तो यहाँ पर लिखा है कि the image is always inverted, हमेशा मतलब उल्टी बनेगी और बड़ी बनेगी। तो ऐसा तो हमने कहीं शायद नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो इसको हम लोग थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए काट देते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो वो यहाँ पे देखिए कॉलम वन में one two three four five option है हमारे पास, और यहाँ पे कॉलम टू में one two three four five six है। तो एक को काट के जो वो हम लोग हाँ, एक मतलब कि यहाँ पे ऐसे ही दिया गया है, तो इसको मैंने क्रॉस कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट वाला पढ़ते हैं, the image is erect and of the same size, ठीक है। ये बात सही है कि इमेज जो है वो इरेक्ट सीधी बनेगी और सेम साइज की बनेगी। तो हम आपने जो घर में रोज देखते हैं, जो शीशा होता है उसको आप रोज देखते हैं घर में, तो उसमें एक तो बिल्कुल सीधी इमेज बनती है आपकी और सेम साइज की बनती है, तो वो प्लेन मिरर होता है। तो फर्स्ट के साथ इसको मैच करेंगे। लास्ट देखिए, the image is erect and smaller in size that than the object. तो लास्ट का जो सही आंसर है वो हो जाएगा कॉनकेव लेंस, क्योंकि कॉनकेव लेंस जो होता है वो पीछे की तरफ हम लोग एक्सटेंड करके बनाते हैं, आपस में एक्चुअल में नहीं मीट कर पाती है रे, तो पीछे की तरफ हम लोग करते हैं, तो इसलिए वो डाइवर्जिंग लेंस उसको बोलते हैं। और वो हमेशा छोटी इमेज बनाएगा, छोटी बनाएगा, पीछे की तरफ बनाएगा, मतलब कि वर्चुअल होगी। अगर वो वर्चुअल होगी तो हमेशा ही सीधी होगी, ठीक है, और सीधी होने के साथ साथ भी वो स्मॉल साइज की इमेज वो बनाता है। कौन? कॉनकेव लेंस, ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा कॉनकेव लेंस। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। क्वेश्चन नंबर 1 2 3 हमने कंप्लीट कर चुके हैं, इनको आप अच्छे से कॉपी पर नोट कीजिए। Thank you and have a nice day.